श्री राधा कृष्णाभ्याम नमः। श्री गुरुचरणकमलेभ्यो नमः। प्रपन्न पारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। गीता अमृतदुहे नमः। श्रीमद् भगवद गीता अपने आप में एक प्रेरणा शास्त्र है। जीवन की ऊंचाइयों से लेकर के हर व्यवहारिक भाव के धरातल तक की दिव्य प्रेरणा श्रीमद् भगवद गीता में है। और यही कारण है कि हम स्वयं अपने जीवन को कुछ ऐसा बना पाएं जहां हम गीता से प्रेरणा लेकर के अपने जीवन के हर व्यवहार को निखार पाएं। इसी ढंग की, इसी भाव की कुछ प्रेरणाएं यहाँ चर्चा में ली जा रही हैं। आज चौथा दिन है, जो सात दिन सात श्लोक और गीता जी की सात प्रेरणाएं हम सब ने आपस में विचार के लिए लेनी है। उनमें एक बार स्मरण करते और स्मरण दिलवाते हुए कि प्रथम दिन की हमारी प्रेरणा कौन सी थी, दूसरे अध्याय का अड़तालीसवां श्लोक, योगस्था कुरु कर्माणि संगम त्यक्त्वा धनंजय सिद्ध सिद्ध्यो समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। दूसरे दिन की प्रेरणा थी चौथे अध्याय का ग्यारहवां श्लोक, ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम् मम वर्तम अनुवर्तन्ते मनुष्यः पार्थ सर्वशः। कल तीसरे दिन की प्रेरणा थी छठे अध्याय का बाईसवां श्लोक, यम लब्ध्वा चापरम लाभम मन्यते नाधिकम ततः यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते।
भारी से भारी दुख भी जिस अवस्था के बाद विचलित नहीं कर पाता और जिस अवस्था में आ जाने पर, जिसको उपलब्ध कर लेने पर, अचीव कर लेने पर जीव ये मानता है कि इससे बढ़कर लाभ कोई और दूसरा है ही नहीं। मनुष्य जीवन में संभव है ये अवस्था, लेकिन कहीं हम सबको ऐसा न लगने लगे कि हमें तो अभी व्यवहार में, परिवार में, व्यापार में, संसार में ढेरों व्यवहार करने हैं, ये अवस्था भला कहाँ संभव है। पहली बात तो भगवत गीता के किसी भाव के साथ असंभव शब्द का प्रयोग न करें। गोविंद की वाणी है, स्वयं भगवान की दिव्य वाणी है, और भगवान, आप सोचें, स्वयं विचारें, कोई असंभव बात कहेंगे क्या? भगवान कोई ऐसी बात करेंगे क्या हमारे से जो संभव नहीं है और वो हमें करने के लिए कह रहे हैं? ये संभव नहीं कि भगवान कोई ऐसी बात करें, पूरी तरह संभव है। हाँ, मन की रुचि, भाव जागृत करना होगा, बनाना होगा, बढ़ाना होगा। ये अवस्था है तो मनुष्य जीवन के लिए ही ना, किसी और के लिए थोड़ा ना है, न देवताओं के लिए है और न मनुष्य से नीचे की योनियां, पशु पक्षी इत्यादि के लिए है। है तो मनुष्य जीवन के लिए, और मनुष्य जीवन अर्थात हम सब के लिए है ये अवस्था। बस मन बना ले और मिल रहा हो परम लाभ तो आप सोचो क्यों नहीं लेना चाहिए। कल कुछ प्रश्न रखे गए थे सबके सामने, कुछ संकेत किए गए थे सबको कि अगर मन सुख चाहता है तो क्यों नहीं विचार करना चाहिए, कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा। और वो उस अवस्था से, और उस अवस्था के साथ साथ आप देखें आज का जो श्लोक लिया जा रहा है वो बिल्कुल व्यवहारिक धरातल का, वो है नौवें अध्याय का सत्ताईसवां श्लोक। यत् करोषि यदश्नासि यज्जुहोषि ददासि यत् यत् तपस्यसि कौन्तेय तत्कुरुष्व मदर्पण। अर्जुन, तू जो कुछ भी करता है, जो खाता है, जो हवन इत्यादि यज्ञ इत्यादि करता है, ददास यत जो देता है, यत तपस्यसि जो तप करता है, तत् वह सब कुरुष्व मदर्पणम, वह सब मेरे अर्पण कर दे पार्थ। अद्भुत श्लोक है। हमने पूर्व में भी संकेत किया था, ये बहुत मुश्किल काम है कि 700 श्लोकों में सात ढूंढना, निकालना, लेकिन कोई ढूंढने का प्रयास भी नहीं हुआ। जैसी प्रभु की कृपा, केवल वही भाव। और ये भाव हर स्थिति को एक और जीवन की अत्युच्च अवस्था जिसे पाकर कुछ पाना शेष नहीं, जिसे पाकर परम लाभ की प्राप्ति, परम आनंद की प्राप्ति, और जिसे पा करके संसार का कोई दुख विचलित नहीं कर सकता, एक और वो उच्च अवस्था। लेकिन वहां पहुंचने के लिए भी व्यवहार भी तो अच्छा होना चाहिए ना। ये अवस्था संकेत किया था ध्यान अभ्यास के द्वारा होगी, मेडिटेशन और ध्यान में एकाग्रता। जिन लोगों को लगता है कि ध्यान में बैठते हैं लेकिन मन नहीं लगता, उन्हें अपने व्यवहार को भी देखना होगा। व्यवहार काल में मान लो आप आधा घंटा या कुछ अधिक समय एक बार या दो बार ध्यान में बैठते हैं, लेकिन और समय पूरे का पूरा वही क्रोध, वही आवेश, वही अहंकार, वही ईर्ष्या द्वेष मन में भरा है, तो ध्यान में मन क्यों लगेगा, कैसे लगेगा? और इसीलिए यह श्लोक जो है उस धरातल का है कि पहले अपने व्यवहार को भी आओ, प्रभु के भाव में रंग लें, रम जाने दें अपना हर व्यवहार। और भगवद गीता की आप दिव्यता देखें, यह सब कुछ व्यवहारिक, पारमार्थिक सब संकेत प्रभु ने कर दिए। यज्ञ, दान, तप, जिनके लिए गीता के कृष्ण सीधा संकेत करते हैं कि नात्याज्यम कार्यमेव तत्, यज्ञदान तपः कर्म नात्याज्यम कार्यमेव तत्। यज्ञदान तप के हैं ये जो कर्म, नहीं छोड़ने योग्य करना धर्म। लेकिन इनको करते हुए भी कैसे करें, तीनों ले लिए यहाँ इसी श्लोक में। जुहोशी यज्ञ ददासी दान और तपस्यसी तप, यज्ञ दान तपः कर्म तीनों इसी श्लोक में हैं। और साथ ही यत् करोषि यदश्नासि, जो व्यवहारिक कार्य करता है और तो और जो खाता है, यदश्नासि, वह सब मेरे अर्पण कर। देखो भगवत गीता में ये नौवें अध्याय का सताईसवां श्लोक है। इससे पूर्व का यदि छब्बीसवां श्लोक आप देखेंगे, उसमें पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्त्योपहतम अश्नामि प्रयतात्मनः। भगवान ने कहा कोई मुझे पत्ती, फूल, फल, जल कुछ भी भेंट करता है, प्रेम पूर्वक दी गई अपने भक्त की वह भेंट मैं स्वीकार करता हूँ, मैं खाता हूँ, मैं ग्रहण करता हूँ। अब देखो वहाँ क्या है, पदार्थ है भेंट करने के लिए, अर्पण करने के लिए। पत्र है, पुष्प है, फल है, जल है। इसमें वस्तु है, पदार्थ है, वो तो लिया, भगवान को अर्पण कर दिया। लेकिन यहाँ भगवान कहते हैं कि जो कुछ तू करता है यह है सूक्ष्म भाव, यह है अंदर की अवस्था का भाव। जो कुछ, जो भी कर्म करता है उसे तू मेरे अर्पण करता रह पार्थ। अर्थात व्यवहार काल में दिन भर की जो क्रियाएं हैं दिन भर में करें, करनी ही है, स्वाभाविक है, जब तक प्रारब्ध है करोगे ही। लेकिन साथ ही साथ एक भाव बना लो कि मैं नहीं कर रहा, प्रभु आपकी कृपा से सब हो रहा है। वस्तुतः एक वाक्य में कहें इसी श्लोक के भाव को, तो ये गीता का श्लोक जीवन में से अहंकार और कर्म दोनों को अलग-अलग करने की एक व्यवस्था है। ये कर्म कि अहंकार को, ईगो को अपने कर्मों के साथ नहीं जोड़ो, नहीं मिलाओ। मैं कर रहा हूं ये नहीं कहो, ये स्वीकारो कि भगवान की कृपा से हो रहा है। कोई भी कर्म लौकिक कर रहे हैं तो और आध्यात्मिक कर रहे हैं तो यज्ञ कर रहे हैं, क्यों नहीं ये माने कि प्रभु आपकी कृपा से आप कृपा कर रहे हैं और रोज अपनी कृपा से यज्ञ करवा रहे हैं, ये आपकी कृपा है। बिल्कुल आप देखेंगे भाव बदल जाएगा क्रिया का, और भाव बदलेगा तो साथ ही साथ उसका प्रभाव भी बदल जाएगा। भगवत गीता की ये एक अत्यंत महत्वपूर्ण विशेषता है कि भाव के अधीन है क्रियाएं।
जैसा आपका भाव होगा वैसा ही आपकी क्रिया का प्रभाव होगा, आपके द्वारा किए जाने वाले कर्म का प्रभाव होगा। वही कर्म यदि अहंकार के भाव से किया जा रहा है या कोई दान भी दिया जा रहा है तो प्रेम पूर्वक नहीं, भावपूर्वक नहीं, बस केवल गुस्से में, क्रोध में, ईगो में, अहंकार में कि मैंने इतना दिया, किसी को भी उसका कोई औचित्य ही नहीं रह जाएगा। अरे भाई दिया तो लाया कहाँ से था, विचार कर। जब आया था तो विचार कर क्या लेके आया था, और जब जाएगा तो विचार कर क्या लेके जाएगा। हमारे गुरुदेव तो कई बार बहुत ओजस्वी शब्दों में गुनगुनाते थे, लाखों दिनों में अपने दो दिन न भूलना, एक दिन वो आने वाला, एक दिन वो जाने वाला। लाखों दिनों में अपने दो दिन न भूलना, एक दिन वो आने वाला, एक दिन वो जाने वाला। तू जो कहे कि मैं हूँ, झूठी है बात तेरी, वो ही बनाने वाला, वो ही मिटाने वाला। तो दो स्थितियां, क्या लाए थे, क्या ले जाएंगे, यही मिला, यही के लिए मिला। और यदि भगवान कृपा कर रहे हैं, कहीं उपयोग सदुपयोग करने का सौभाग्य मिल रहा है, तो उसमें ईगो क्यों, अहंकार क्यों? ये मान के करें ना कि प्रभु आपने सामर्थ्य दी है और ये सौभाग्य दिया है कि ये शरीर और आपके दिए हुए कोई भी सामर्थ्य है, ये सदुपयोग करने का सौभाग्य मिल रहा है, ये आपकी कृपा है प्रभु। भाव बढ़ेगा, अहंकार हटेगा ना तो प्रेम बढ़ेगा, भाव बढ़ेगा। और सच मानो, संसार में जिस चीज़ की कमी है और जिस चीज़ की ज़रूरत है वो प्रेम है, वो भाव है। और सच बात ये भी है कि भगवान को भी जिस चीज़ की अपेक्षा है हमारे से, वो कुछ नहीं और वो केवल और केवल प्रेम है, भाव है। भगवान भी प्रेम के भूखे हैं और संसार भी वास्तव में वही बात आप प्यार से करके देखो, प्यार से कुछ कह के देखो, वही भाव आप प्यार से समर्पण करके देखो, आपको भी शांति, दूसरे को भी शांति। कहीं मंदिर के बाहर कोई एक सेठ रोज प्रणाम करने आते और मंदिर के बाहर बैठे एक भिक्षुक को रोज कुछ ना कुछ जेब में से निकालते कोई सिक्का और उसके आगे ऐसे फेंकते, ले लेता बेचारा। एक दिन ऐसा हुआ कि जब सेठ ने जेब में हाथ डाला, कुछ था नहीं, भूल गया होगा। और उस दिन उसने उस भिक्षुक, उस भिखारी के कंधे पर ऐसे हाथ रखा और बस प्यार से इतना कह दिया कि भाई आज लाना भूल गया हूँ, कल आऊँगा तो डबल लेके आऊँगा तेरे लिए। लेकिन उस भिखारी ने जानते हो क्या उत्तर दिया? और इससे आपको लगेगा कि ये ददासियत यहाँ क्रिया नहीं, और गीता यही चाहती है, भाव का महत्व है। और उस भिखारी ने उत्तर क्या दिया? कहा, सेठ ये सिक्के फेंकने वाले तो और भी कहीं आ जाएंगे, लेकिन आज जिस प्यार के साथ, जिस भाव के साथ तूने कंधे पे हाथ रख के ये कहा है ना कि भाई कल ले आऊंगा, भाई ये प्यार का जो दान है ये मन में आज आनंद भर गया। ये भाव हर हर एक के अंदर की प्यास है, प्रेम भाव। तो जो और प्रेम प्रकट ही नहीं होगा, किसी क्रिया से नहीं होगा, वो प्रेम तो प्रकट ही होगा जब अहंकार का आवरण हटेगा, वहां प्रेम स्वतः प्रकट होगा। वरना प्रेम कहीं से खरीद के थोड़ा ना मिलता है, कहीं बाजार से थोड़ा ना प्रेम मिलेगा। जो लोग ये प्रश्न करते हैं या जिनके मन में कहीं ना कहीं ये बात अटकी रहती है कि महाराज करें क्या जिससे अंदर प्रेम प्रभु के प्रति बने, या कोई भी कार्य कर रहे हैं प्रेम पूर्वक हो, करें क्या ऐसा? देखो, ध्यान रखो, सब ध्यान रखो, ये प्रेम कहीं से कहीं इसकी खेती नहीं होती, कहीं खरीदा नहीं जा सकता। महापुरुष स्पष्ट कर कहते हैं, प्रेम न बाड़ी उपजय, प्रेम न हाट बिकाए, राजा प्रजा जेहि रुचै शीश दिए ले जाए।
शीश दिए ले जाए अर्थात अहंकार दो, प्यार लो। अहंकार जैसे ही समाप्त होगा प्रेम कहीं से आएगा नहीं। प्रेम तो स्वरूप है, परमात्मा क्या है? साक्षात प्रेम स्वरूप है परमात्मा। साक्षात प्रेम हरि को रूप है, तो हरि प्रेम स्वरूप, दोनों भिन्न न है सके ज्यों सूरज और धूप। प्रेम हरि को रूप है। God is love and love is God. परमात्मा प्रेम है और प्रेम ही परमात्मा है, और हम सब परमात्मा की संतान। इसलिए प्रेम हमें कहीं से लाना नहीं है, प्रेम तो अंदर है, बस अहंकार के आवरणों ने ढक रखा है। ये श्लोक अहंकार को प्रभु के चरणों में विसर्जित करने का मंत्र है। को कुछ भी क्रिया कर्म करें, अहंकार मन में, ईगो मन में लेकर के नहीं। और तो और यदश्नासी, जो खाते हो भगवान कहते हैं मेरे अर्पण करो। ये अपने यहाँ जो सनातन संस्कृति में भगवान को भोग लगाने की परंपरा है, बहुत से लोग कटाक्ष करते हैं कि कहीं भगवान खाते हैं क्या। बहुत से लोग कह देते हैं कि ये सनातन धर्म वाले क्या करते हैं, भगवान के आगे थाल रखेंगे, उठा के खुद खा लेंगे। बहुत से लोग कहेंगे, आपको भी बहकाने का प्रयास करेंगे, लेकिन सावधान, सनातन सनातन है। और जो प्रेम, जो माधुर्य, जो रस, जो आनंद हमारे पास है सनातन भाव में, वो विश्व में किसी के पास नहीं। आओ उसे संभालें, उसे संजोएं। ये हमारी थाती है, अमानत है, मिली है हमें, विरासत मिली है हमें प्रेम। और वो विरासत हर क्रिया के साथ, भोग अर्थात भगवान को समर्पण, समर्पण अर्थात ये स्वीकार करना कि प्रभु तेरा दिया हुआ पहले तेरे अर्पण, त्वदीय वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पये। मेरा मुझ में कछु नहीं, जो कुछ है सो तोर, और तेरा तुझको सौंपते। ये नहीं कहा कि मेरा तुझको सौंपते, है भी तेरा, था भी तेरा और अर्पण भी तेरे। कहीं हमने कभी ये कहा क्या कि मेरी वस्तु तेरे अर्पण?
कभी कहा भगवान को क्या? कभी नहीं। वो तो दुर्योधन तक छोड़ दो ये बात कि मैंने इतना अच्छा बनाया है, मेरे यहाँ इतना है। वो मैं मेरा उस दुर्योधनी सोच तक सीमित रहने दो। हमें तो विदुर बनना है ना, हमें तो विदुरानी वाला भाव रखना है ना। निश्चल भाव, निर्मल भाव, भोला भाव, सीधा भाव, सहज भाव, समर्पित भाव। और वो भाव यही है कि जब अर्पण कर रहे हैं तो हमें तो यही कहना है कि तेरा तुझको सौंपते। गुरु ग्रंथ साहब में भी आता है, जिसकी वस्तु तिस आगे राखे, प्रभु की आज्ञा माने माथे, तिस्ते चौगुण करे निहाल, नानक साहिब सदा दयाल, त्वदीय वस्तु को आपका, आपके अर्पण। तो भोग क्या है? भगवान के आगे ये स्वीकार करना कि प्रभु दिया हुआ आपका है। और कृतज्ञता अपने यहाँ यही तो है कि सब कुछ प्रभु का मान करके स्वीकार करना। केवल खाने की वस्तु पहनना है तो भी प्रभु आपको अर्पण, फिर हम स्वीकारें। कुछ भी करना है पहले प्रभु को अर्पण करके। तो आ, ये श्लोक गीता जी का क्रिया से अहंकार, कर्म से अहंकार को अलग करके कर्म का एक विशुद्ध स्वरूप प्रकट करती है। ये श्लोक गीता जी का जीवन की निश्चिंतता है, जीवन का हल्कापन है, जीवन की सहजता है। और ये भी तो सीधी बात है ना कि जीवन का भार क्या है? भार सबसे बड़ा ये अहंकार ही सबसे बड़ा भार है। जब हम ये सोचेंगे मैं कर रहा हूँ, उस समय ये श्लोक ध्यान आ जाना चाहिए कि भगवान गोविंद क्या कहते हैं, तू जो कर रहा है मेरे अर्पण कर। खाते हुए ये श्लोक ध्यान आ जाना चाहिए, जो खा रहा है पहले भगवान को प्रणाम कर और उसके पश्चात ग्रास मुख में डाल कि प्रभु आपका प्रसाद। वही वस्तु भोजन है, लेकिन वही वस्तु प्रसाद बन जाएगी। कैसे? केवल भाव बदलने से कि प्रभु आपका दिया हुआ पा रहा हूँ, आपका दिया हुआ खा रहा हूँ, तो वो प्रसाद बन जाएगी। तो आप स्वयं विचारना आज, सोचना आज कि वही कर्म यदि मेरे मन में संतुष्टि ले आए, वही कर्म यदि अंदर के प्रेम को प्रकट कर दे, वही कर्म यदि मेरे जीवन के भार को दूर कर दे, वही कर्म यदि मेरे जीवन में हल्कापन ले आए, तो मुझे वह विधि क्यों नहीं गीता से सीख लेनी चाहिए।
वह प्रेरणा क्यों नहीं गीता से ले लेनी चाहिए? वरना यही होता है ना, सारा जीवन इंसान कर्म करता रहता है, करता रहता है और जीवन समाप्त होता है और अपने ही कर्मों की भार की गठड़ी साथ उठा करके इस संसार से चल पड़ता है, फिर उस भार को लेकर नए सिरे से दुनिया में आने के लिए। आओ ये अहंकार के भार की गठड़ी उतारो, शीघ्र उतारो। इसी श्लोक को सामने रखो। यत् करोषि यदश्नासि यज्जुहोषि ददासि यत्, कोई भी क्रिया है उसे प्रभु के अर्पण। और ये यज्ञ दान तपः कर्म कहीं प्राय ये होता है <clears throat> कि संसार के व्यवहार तो बंधन बनते ही हैं, आध्यात्मिक क्रियाएं भी मनुष्य बहुत करता रहता है, बहुत करता रहता है, लेकिन करते करते भी जीवन वैसे का वैसा, भाव वैसे का वैसा, स्वभाव वैसे का वैसा, व्यवहार वैसे का वैसा। अपना मन ही इतना करने पर अपना मन ही प्रसन्न संतुष्ट नहीं, और भगवान तो कहाँ से प्रसन्न हो जाएंगे? क्यों नहीं है? क्योंकि करते करते कर्म हम ये जोड़ लेते हैं ना साथ, मैं इतना पाठ करता हूँ, मैं इतना जाप करता हूँ, मैं इतना यज्ञ करता हूँ, मैं इतनी सेवा करता हूँ, मैंने इतना तप किया, इस रूप में तप किया, उस रूप में तप किया, मैं रोज़ इतने बजे उठ के ये करता हूँ वो, तो ये मैं जो साथ जुड़ जाती है कर्म की समस्या। और आध्यात्मिक क्रिया व्यर्थ नहीं है, ये ध्यान रखें। ये नहीं कहा जा सकता कि मैं यदि जीवन भर अनेक बहुत कुछ कर चुका हूँ, पाठ जाप कुछ नहीं मिल रहा तो कहीं भगवान का दोष है, या कहीं उन कर्मों का प्रभाव काल समय के साथ साथ समाप्त हो गया होगा। बिल्कुल नहीं। नाम का जो प्रभाव ध्रुव और प्रहलाद के समय में था, सतयुग और त्रेता द्वापर में, आज भी वही है। नाम का प्रभाव जो मीरा के समय था, सखू जना के समय था, आज भी वही है। यज्ञ का प्रभाव जो अतीत में था, आज भी वही का प्रभाव कम नहीं होता हुआ, हमारा भाव कम हुआ है। आओ इसी श्लोक के माध्यम से हम अपने उस भाव को जगा लें, बना लें। जो भी करें प्रभु के भाव के साथ करें, ईगो नहीं। मेरा सौभाग्य है, मुझे अवसर मिला है ये करने का, मुझ पर प्रभु की कृपा हुई है। संसार की इतनी भीड़ में प्रभु ने यह सेवा करने के लिए मेरा चुनाव किया है।
संसार के इतने समूह में प्रभु ने मुझे शीघ्र उठा करके, वरना हमें पता चलता है दस दस बजे तक लोग सोए रहेंगे। अरे भाई, इतना अनमोल समय प्रातःकाल का, स्वास्थ्य की दृष्टि से, मन की दृष्टि से, बुद्धि की दृष्टि से, प्रकृति के दिव्यताओं को जीवन में ग्रहण करने की दृष्टि से प्रभात का इतना दिव्य समय, इंसान ग्यारह ग्यारह बजे तक सोया रहेगा। और अगर प्रभु ने आपको जगाया है तो ये क्यों नहीं हमें समझना चाहिए कि प्रभु आपकी कृपा हुई है, आपकी कृपा। इस कृपा को स्वीकारें, भाव बनने दें, भाव बढ़ने दें। रात को सोने से पहले वैसे gieo gita की ओर से जो तीन श्लोक प्रातः, तीन श्लोक दोपहर, तीन रात्रि, उसमें ये श्लोक रात्रि के श्लोकों में लिया गया, अर्थात सोने से पहले ये इतना काम बस आज निश्चित कर लो कि प्रातःकाल जब उठें, उठते ही भगवान से प्रार्थना करके कि प्रभु आपकी कृपा से आंख खुली है, दिन भर अपनी कृपा बनाए रखना। और रात्रि सोने से पहले भगवान को एक बार प्रणाम करके कि प्रभु दिन भर में जो कुछ हुआ वो सब आपकी शक्ति, आपकी कृपा। वो Vrindavan के उस फक्कड़ बाबा की तरह जो रोज़ बिहारी जी शयन आरती के समय जाते, पल्ला झाड़ते और मन <clears throat> मन ही मन ये भाव बनाते कि प्रभु दिन भर जो हुआ वो आपका, आपके अर्पण, निश्चिंत हो के सो जाते। आओ हम भी निश्चिंतता की नींद लें, निश्चिंतता का जीवन बनाएं और प्रभु की कृपा, प्रभु की प्रसन्नता, प्रभु का प्रेम पाएं। सबको हार्दिक शुभकामनाएं।